ਅੱਛੀ ਜਿਹਾ ਲੰਘ ਜੇ ਫੇਰ ਹੀ ਬਣਾਓ।
अच्छा जो आज का टॉपिक बनता है वो लॉ से मुतल्लिक है। लोग अच्छी बातें तो कर देते हैं लेकिन हम दुनिया में देखते हैं ताकतवर और अमीर और मतलब गरीब दोनों का जो बनता है मतलब रेप सीज़न के लिहाज से वो ठीक है आवाज़ उठाता है लेकिन वो मतलब उसकी क्लियर नहीं जाती ठीक है उस तक। और हमें उससे बचने के लिए क्या करना चाहिए?
आपका सवाल है कि रेप से बचने के लिए क्या करना चाहिए?
रेप से बचने के लिए क्या करना चाहिए? ठीक है अगर उससे अन कंफर्टेबल या दूसरे तरीके से हो गई है ठीक है नाजायज़ या जायज़ हमें दोनों सूरतों में कैसे उससे सेव रहना चाहिए?
अच्छा मैं आपको बड़ी मज़े की ना एग्जांपल देता हूँ। ये देखो, ये आपके सीन में ना सामने एक बंदा जा रहा है, ठीक है? समझ लो ये है रेपिस्ट।
अच्छा।
वैसे आ, मतलब I am sorry but yes. तो वो पीछे करके पता नहीं आपको चूंटी जितना बंदा एक नज़र आ रहा है डॉग के पीछे बहुत ज़्यादा।
ऐसी है एग्जैक्टली
वो समझ लो उसका रेप करना चाहता था और वो डॉग उसका ये जो दरमियान में खड़ा नहीं है उसका है। तो कुदरती तौर पे तो आपकी इससे बेस्ट कोई प्रोटेक्शन हो ही नहीं सकती।
ऐसे
क्योंकि वैसे आप अगर कुदरत में देखते हो तो ये अल्लाह ताला ने आपके लिए जानवर बनाए हुए हैं जो आपकी प्रोटेक्शन करें और आपको हर तरीके से जो है ना वो सहूलत दें। और बड़े मज़े की बात है आपके सवाल के दौरान ही जो है ना ये मंज़र आ गया है। तो वो मैं समझता हूँ कि सबसे जो बेस्ट अगर आपको प्रोटेक्शन चाहिए ना तो वो कुदरत ने आपके लिए सिक्योरिटी गार्ड्स पैदा किए हैं। ये देखो हमारे करीब आके खड़ा हो गया है। <laughs> ठीक है ना? तो ये जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं ना, ये ना किसी बंदूक से डरते हैं तो ना इनको किसी और चीज़ का डर होता है। ये जान भी देने को तैयार होते हैं आ, अपने मालिक या अपने फैमिली के लिए ना।
मतलब फुल लॉयल है वफादार है। ऐसे है।
तो ये जब कुदरत ने आपको दे दी हैं, जिनके ऊपर ना पर्चा कटता है तो ना इनके ऊपर कोई मुकदमा होता है, ना इनको अदालत में घसीटा जाता है, ये सीधा इंसाफ करते हैं। जब इन्हें पता चल गया ना कि हमारी फैमिली मेम्बर पे जब मेरे मालिक पे या मेरे जो बाकी के फैमिली मेम्बर्स हैं, जो आपका बच्चा या आपकी बीवी या बहन या जो भी आपका कोई भाई, तो उसकी प्रोटेक्शन जो है ना, उन्होंने कोई मुकदमा नहीं चलाना उसका, ठीक है ना, कोई जेल कोई पुलिस नहीं है, ये सीधा इन्होंने पकड़ना उसको, उसका चीर फाड़ कर देना। या ये मर जाएंगे या ये उसको मार देंगे, लेकिन ये उसको ना कोई गलत काम नहीं करने देंगे। तो वैसे तो आ, मेरा ये मानना है कि आपको जो आ, है वो कुदरत के चौकीदारों को लेके चलना चाहिए। आ, और जो हम लोगों ने सिविलाइजेशन बनाने के नाम पे सारा गड़बड़ कर दिया है, हमने छोटे छोटे अपने घर बना लिए हैं, सफाई के नाम पे हमने मट्टी को ख़त्म करके वहाँ पे प्लास प्लास्टर और वो सीमेंट और मार्बल लगा लिए हैं, तो ज़ाहिर बात है वहाँ से जानवर भी चले गए हैं।
एग्जैक्टली
तो जब ये चले जाते हैं तो फिर वो अक्सर सोसाइटीज़ तो अलाउ ही नहीं करती कि आप डॉग्स रखें या पेट्स इस तरह के एनिमल्स रखें जो प्रोटेक्शन करते हों। तो अक्सर तो डॉग्स और चीज़ें इस तरह की बैन ही कर दी गई हैं जो प्रोटेक्शन में बहुत ज़्यादा हाई हैं, क्योंकि वो वाकई में वो बहुत डेंजरस हो जाती हैं।
एग्जैक्टली
तो इस तरह की चीज़ें जो है ना वो फिर आपको ज़ाहिर बात है आप कुदरत से हटते हो तो फिर आपके लिए मसनूई निज़ाम पैदा करना पड़ता है। फिर आपको चौकीदार रखने पड़ते हैं इन डॉग्स की जगह।
ऐसे
होते तो वो इंसान ही है ना। इनको तो कोई और आके रिश्वत भी नहीं दे सकता। लोग समझते हैं कुत्ते को हम खाना खुना डालेंगे ना तो वो हमारा दोस्त बन जाएगा तो हम कोई चोरी डकैती कर लेंगे या हम कोई रेप शेप या कोई गलत काम कर लेंगे।
हम्म।
लेकिन ऐसी बात नहीं है, ये खाना उसका खाए ना खाए, लेकिन ये उसको छोड़ेगा नहीं। तो जो आम सिक्योरिटी गार्ड है ना, उनके ईमान भी बिकते हैं, उनके अंदर गुर्बत भी आती है, ना ये गरीब होते हैं, ना इन्हें कोई प्रॉब्लम होती, ना इनके पास पैसे होते हैं, ना बैंक होता है ना लालच होती है।
ऐसे
इनको एक ही लालच होती है कि हम अपनी ड्यूटी पूरी करें ताकि हमारा फैमिली का जो हेड है, जो सरबराह है, जो हमारा मालिक है, वो हमसे हैप्पी होना चाहिए और ये अपने ऑर्बिट में रहते हैं, ठीक है ना?
हम्म।
तो पहले प्रोटेक्शन का तो मैंने आपको ये बता दिया। दूसरी बात है कि जहाँ तक अगर बात की जाए कि आपने अपने दूसरे निज़ाम में इससे कैसे बचना है तो मेरा तो यही आपको मशवरा है कि आप उस निज़ाम को छोड़ ही दें, जो कुदरत का निज़ाम ही नहीं है, जो अल्लाह का निज़ाम ही नहीं है, जो इंसान का मसनूई बनाया हुआ निज़ाम है, क्योंकि उसके अंदर फिर काम भी मसनूई होते हैं, हरकतें भी मसनूई होती हैं और आपकी प्रोटेक्शन और हर चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। जो कुदरत का निज़ाम है उसमें हर जगह पे प्रॉपरली हर चीज़ तैनात हुई हुई है, डेजिग्नेटेड है, हर ड्यूटी वहाँ पे परफॉर्म होने के लिए जो है ना वो पड़ी हुई है।
सही है।
तो
लेकिन जब तक ह्यूमन ये चल रहा है सिस्टम लॉज वगैरह लेकिन इसके ख़िलाफ़ अगर नहीं भी मिलता है किसी को बहरहाल बड़ी उम्मीद होती है कि उसको वो इंसाफ मिले तो इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं या क्या प्रैक्टिकल सोल्यूशन है इसका?
देखो बात यह है कि इंसाफ की बात तो आती है बाद में, पहले आती है प्रिकॉशन।
खुश।
आपने पहले एहतियात की है कि नहीं? अब हमारे माशरे के अंदर इंसान रो पिटता है कि यार अब ख़बर आती है वो जी बच्ची को दस घर दूर भेजा जाके कि कूड़ा फेंका, पता चला वो अगवा हो गई है, चार दिन बाद वो उसी कूड़े के अंदर से उसकी लाश मिली है कि जी उसका रेप कर दिया गया।
हम्म, सही
तो अब आपको जब पता है कि आप जंगल में रह रहे हो, इंसानी निज़ाम है और इंसानी तो नहीं है, आ, मतलब कि मसनूई निज़ाम है, सिंथेटिक निज़ाम है, पैसे का निज़ाम है, जो है ना बादशाहत का निज़ाम है जो अल्लाह की नहीं है, इंसानों ने अपनी बनाई हुई है जो कि है भी नहीं उनकी।
ठीक ठीक।
मरना तो सारों नहीं होता है, बादशाहत तो सिवाय खुदा की किसी की नहीं होती, बट जो बनाई हुई है, जब आपको पता है कि आप जंगल में रह रहे हो, ठीक है, वहाँ पे कोई वो जो है वो लोग जो हैं वो इंसान के बच्चे नहीं हैं, वहाँ इंसान है ही नहीं है, तो आप उनसे क्या एक्सपेक्ट करते हो? अपनी बच्ची को अकेला भेज ही क्यों रहे हो?
ऐसी है।
फिर अगर उसके साथ रेप हो जाता है, वो कत्ल हो जाती है, तो सबसे बेस्ट जो कि यहाँ पे लोग समझते हैं वो यही समझते हैं कि ना मुकदमा करो, क्योंकि जिसने रेप किया हो ना वो बड़ी तगड़ी पार्टी होगी, वो फिर आपके पूरे ख़ानदान का रेप करेगी।
हम्म,
अगर आपने उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई ना तो वो आपको जीना नहीं छोड़ेगी, आपका हराम कर देगी जीना, ठीक है।
ऐसी है।
तो लोग सबसे बेस्ट यही समझते हैं कि वो लोग मुकदमा ही ना करें, यही इंसाफ है कि वो चुप करके ना तो गायब हो जाए वहाँ से, ताकि उनको दबाने के लिए और पुलिस में वो केस ना कर दें, इस तरह का कुछ करने के लिए उनको मज़ीद नुकसान का सामना ना करना पड़े।
एग्जैक्टली।
लेकिन जो लोग जुर्रत करते हैं वो कहते हैं नहीं जी नहीं हमने केस करना है। वैसे तो मेरे मुताबिक country to country, city to city, area to area depend करता है कि आपको वो उससे मिलेगा इंसाफ के नहीं मिलेगा। वैसे इंसाफ तो मरने के बाद ही होना है, उससे पहले तो कोई नहीं होना। लेकिन अगर आपको मसनूई किस्म का इंसाफ चाहिए ही है तो आप अगर केस कर ही देते हो तो आपको पहले एरिए को और वहाँ के लोगों को देखना चाहिए। अगर तो उसका हुक्मरान भी भेड़िया है तो मेरा ख्याल है आपका वहाँ से बच के भागना ही बहुत होगा। और आखिरत के ऊपर इंसाफ छोड़ देना चाहिए और उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए कि इस इलाके में कोई ना जाए। यहाँ के लोग भेड़िए हैं, इंसान नहीं है। तो भेड़िया भी वैसे यार उसकी भेड़िए की तौहीन है। ये कोई और ही किस्म की चीज़ें हैं, मखलूक़ें हैं, ये इंसान जो है ना ये बहुत एक खंजीर से भी ऊपर कोई पाँच सात प्रॉपर्टियाँ मिला लेना वहाँ तक पहुँच चुका है। मैं जानवर को स्टडी करता हूँ, मुझे पता है कि यार ये खंजीर में भी जानवर जो पिग्स हैं, इनमें भी बड़ी सिविलाइजेशन है। ये भी अपने ऑर्बिट में अपने काम के लिए पैदा हुए हैं और ये बड़े बखूबी अंजाम देते हैं। भेड़िए भी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इकोसिस्टम चलाते हैं। ये सिर्फ जो इंसान है ना, जो एलियन टाइप इंसान है, इंसान नहीं है, बस नाम के इंसान है, शक्लों से इंसान लगते हैं। ये उनकी जो तबाह कुनिंदा जगह है ना, इससे बच के दूर रहना ही बेहतर है आपका। अगर आपको लगता है कि कहीं पे जो है वो लॉज कानून अच्छे हैं और उनके जो हुक्मरान है वो इंसान है, वहाँ आप अपना केस दायर करो, वहाँ कोई फ़ायदा भी होगा। तो इसलिए मैं इसका एक्यूरेट जवाब यही दे सकता हूँ जो मैंने आपको दिया है। ठीक है।
ठीक है।